दोस्तो अब हमारी इंडियन रेलवे सालाना 2300 करोड तक की बचत कर रही है जी हाँ ये आकड़ा सुनके आप चौक जरूर गए होंगे तो यहाँ पर इतनी बड़ी बचत हमारी इंडियन रेलवे कैसे कर रही है पूरी बात क्या है चलिए देखते हैं लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरी चैनल को सस्क्राइब नहीं किया हो तो प्लीज मेरी चैनल को सस्क्राइब कीजिए बेल आइकन पर लिक कीजिए for more वीडियो लेटेस्ट अबडेट के लिए अब यहाँ पर हमारी इंडियन डेलवे सालाना 2300 करोड तक की बचत कर रही है जी हाँ आपने बिलकुल ठीक सुना और यहाँ पर यह सेविंग हमारी इंडियन डेलवे अपनी ट्रेनों में से पावर कार कोचिस को हटा कर कर रही है वैसे फ्रेंस यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि इस सेविंग के लिए हमारी इंडियन रेलवे को ट्रेनों के इंजिन में एक माइनर सा चेंज करना पड़ा है और इसी बदलाव से हमारी इंडियन रेलवे सालाना 2300 करोड तकी बचत कर रही है प्रेंस जैसा कि आप जानते होंगे जो ओवरहेड इलेक्टिक वायर्स होती है उसी से हमारी ट्रेनों के इंजिन को इलेक्टिक सिटी प्रोवाइड होती है लेकिन अब यहाँ पर ट्रेनों के इंजिन में एक माइनर सा चेंज किया गया है ये जो overhead electric wires हैं ये trainों के engine को तो electricity provide करेगा ही साथी में passenger coaches में भी electricity generate करेगा मतलब अब यहाँ पर पूरी entire train को जो electricity की ज़रूरत होती है वो अब overhead line से ही पूरी की जाएगी यहाँ पर important बात ये भी है कि हमारी Indian railway करोडों की saving तो करी रही है साथी में इस बदलाव से environment pollution को भी रोगने में काफी जादा help मिल रही है तो यहाँ पर ये काफी अच्छी बात है वैसे अब तक हमारी Indian railway ने 1120 trainों में से power car coaches को हटा दिये हैं वैसे अगर हमारी Indian railway सभी trainों में से power car coaches को हटा देती है तो सोचे कितनी बड़ी saving हमारी Indian railway को हो सकती है यहाँ पर एक example ले तो जो हमारी Western Central railway है वहाँ अब तक 23 trainों में से power car coaches को हटा दिये गए हैं हमारी Indian railway passengers की safety, world class facilities इन सभी को provide करने के लिए काफी सारे changes ला रही है जैसा कि safety के मामले में अब हमारी Indian railway भी European countries को टकर देती नजर आ रही है और आम आदमी के लिए सबसे सस्ते economic AC coaches को भी चला रही है इन दोनों पर मैंने already वीडियो बनाई है अगर आप interested हो तो link description box में मैंने mention की है so friends मैं आपसे फिर मिलूँगी अपनी next वीडियो में till then bye bye